नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. आज की हमारी डेट है 22 दिसंबर और इस 22 दिसंबर की डेट में हम लोग ये समझेंगे कि आज के हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स कौन से हैं। पहले तो हम ये देख लेते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स की लिस्ट कौन सी है। इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडरिटी डे, मानव एकता दिवस, सुशासन गुड गवर्नेंस, भारत और नेपाल के संबंध, पूर्वोत्तर परिषद नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल, आईएनएस मार्मुगाओ, सीमा प्रबंधन बॉर्डर मैनेजमेंट। सबसे पहला हमारा फर्स्ट आर्टिकल है, क्योंकि ये डे एक आता है, इस डे को मनाया जाता है, इसलिए ये वाला क्वेश्चन जो है वो आपसे आर्टिकल पूछा जा रहा है। देखिए, मैंने आपको जो दिसंबर के जितने भी मैंने आपको Current Affairs कराए हैं, मैंने वैसे दिसंबर मंथ के पूरे करवाए हैं और नवंबर में मैंने जो है सिर्फ आपको 20 तारीख से स्टार्ट करवाया था। सो, जो ये हमारे, जो मैंने आपको डेज करवाने शुरू करे हैं सारे, इसमें अगर आप लोगों ने लेक्चर को ध्यान से सुना है या मैं आपको एक बार फटाफट summary बता देती हूँ, तो आप, अगर आप लोगों को याद हो तो इसमें सबसे पहले मैंने आपको 10 दिसंबर के बारे में बताया था, मानव अधिकार का दिन, ह्यूमन राइट्स डे। फिर 6 दिसंबर भी बताया था, मैत्री दिवस। क्यों होता है मैत्री दिवस? मैत्री दिवस हम मनाते हैं भारत और जो बांग्लादेश है उसके बीच में यहाँ पर संबंधों को मजबूत करने के लिए क्या बनाया जाता है, मैत्री दिवस। फिर इसके बाद मैंने आपको 10 दिसंबर और 6 दिसंबर के बाद 16 दिसंबर बताया। 16 दिसंबर क्यों मनाया जाता है? ये है विजय दिवस, विजय के लिए, ठीक है, किसकी? बांग्लादेश को आजाद कराने के लिए। फिर आपको मैंने बताया दो लेक्चर्स में 19 दिसंबर जब गोवा को आजादी मिलती है, किससे? पुर्तगाली से। अब आता है आपका 20 दिसंबर। 20 दिसंबर पूरे वर्ल्ड में क्या मनाया जाता है? ह्यूमन सॉलिडरिटी डे, मानव एकता दिवस, ठीक है। भारत में एकता दिवस हम कब मनाते हैं? भारत में मनाते हैं हम 31 अक्टूबर को, जिस दिन कब क्या आता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म दिवस आता है। और इसी दिन जम्मू कश्मीर और जो लद्दाख है उनको हमारे भारत का हिस्सा बनाया गया था 2019 में, तो भारत का ही हिस्सा थे वो, पर एक उनसे जो है आर्टिकल थ्री तीन सौ सत्तर का जो स्टेटस है वहां से वो हटाया गया था।
ठीक है, अब यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। 22 दिसंबर 2005 को ये दिन जो है वो बनना स्टार्ट हुआ था, ये बताने के लिए कि पूरा वर्ल्ड जो है वो अनेकता में एकता को भी यहाँ पर इस रूप में मना सकता है। अब यहाँ पर जो हमारे ये पूरा यूनाइटेड नेशंस है, यूनाइटेड नेशन ने यहाँ पर एक रिजोल्यूशन पास करा था और ये जो कार्यक्रम है यहाँ पर उन्होंने पास करके जो है ये चीज संकल्प के रूप में अपनानी शुरू करी थी और जो है 20 दिसंबर को यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस के रूप में यहाँ पर घोषित कर दिया गया। इस बार जो हमारा ये है, इसकी थीम क्या है, ये आपके जो एमसीक्यू बेस्ड पेपर है उनसे पूछा जा सकता है। इस बार की थीम क्या है? एक सार्वभौमिक उद्देश्य की पूर्ति, मानव एकता के प्रोत्साहन और एक विशिष्ट उद्देश्य की जो गरीबी उन्मूलन को प्राप्ति यहाँ पर की जा सके, ये पूरी है यहाँ पर। Human unity for a common purpose and a common objective that is for the elimination of poverty. यहाँ पर गरीबी उन्मूलन के लिए सर स्टेप्स लेने हैं। अब यूएन के अनुसार जो है इंटरनेशनल सॉलिडरिटी डे की एक परिभाषा क्या है, वो ये कहते हैं कि भाई बहुत विविधता है, बिल्कुल विविधता है हर प्रकार की, हमें भारत में ही इतनी विविधताएं देखने को मिलती है तो पूरे वर्ल्ड में तो आप सोचिए कितनी ज्यादा होंगी। तो अगर इतनी सारी विविधताएं हैं फिर भी एकजुटता है, आपस में सामंजस्य हम सुनिश्चित कर रहे हैं, इतने सारे समझौते यहाँ पर कर रही हैं। और मानव जाति के बीच जो सौहार्द है, सौहार्द क्या होता है, अपने बीच में एक जो है एक अच्छा रिलेशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। दीर्घकालिक विकास के लिए, लॉन्ग टर्म में डेवलप करने के लिए व्यक्ति और समूह और सरकारों को यहाँ पर प्रेरित करना और गरीबी उन्मूलन के लिए नए-नए प्रयास करना, क्योंकि आप भी जानते हैं कि पूरे वर्ल्ड में जो गरीबी है वो एक सबसे बड़ा एक इशू बनी हुई है, बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम का जो एक कारण है वो यहाँ पर बनी हुई है और गरीबी के अलग-अलग प्रकार के कारण भी हो सकते हैं। तो ये एक इसको रोकने के लिए जो है सब आगे स्टेप लो, गरीबी, भुखमरी, बीमारी, इन सबको संरक्षित करो। तो ये सब चीजें क्या हैं, ये सारी की सारी चीजें जो है यूएन के तहत मानी गई हैं। क्लियर हुआ सब लोगों को? यूएन का पूरा जो ये डे बताया जा रहा है, यूएन जो है वो सॉलिडरिटी डे जो है इस रूप में यहाँ पर मनाता है। ठीक है, तो आपका ये जो पूरा आर्टिकल मैंने आपको बताया, ये पूरा आर्टिकल जो है किस लिए किस लिए इंपॉर्टेंट था? यूएन का ये पूरा आर्टिकल सिर्फ और सिर्फ आपके प्रीलिम्स एमसीक्यू पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी किसी के लिए भी नहीं है। ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा। बढ़ते हैं हमारे एक नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, वो है good governance day. Good governance, सुशासन होना। सुशासन यहाँ पर आप सब लोग जानते हैं, गुड गवर्नेंस वर्ल्ड बैंक के अकॉर्डिंग जो है वो क्या है, विकास के लिए किसी देश के आर्थिक और सामाजिक संसाधनों के प्रबंधन में शक्ति का प्रयोग करने का एक तरीका। देखो देखो आप सब जानते हैं सरकार चलाना क्या है। देखो हर एक देश में सामाजिक संस्थान भी हैं, लोग हैं, मनुष्य रहते हैं, आर्थिक संस्थान भी हैं, बहुत इंस्टीट्यूशन है, बैंक है, बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन उसका प्रबंधन कैसे करना है, उसको मैनेज कैसे करना है, वो किसके हाथ में होता है? एक सरकार के हाथ में। तो उसके अनुसार उसी को हम कहते हैं सुशासन, सही शासन का होना। शासन तो सारी कंट्रीज में कोई ना कोई करता है, लेकिन वो शासन जो है वो कैसा होना चाहिए? वो एक सुशासन होना चाहिए, कुशासन नहीं होना चाहिए। यहाँ पे सुशासन से ये तात्पर्य है कि जितने भी भारत में गरीब, मतलब मैं भारत की बात नहीं कर रही, ये एक, एक ओवरऑल डेफिनेशन है, वर्ल्ड में यही डेफिनेशन चलती है। गरीब, सामाजिक रूप से पिछड़े हुए जो व्यक्ति हैं, जो शोषित व्यक्ति हैं, उनको हम और क्या करें, सशक्त बनाएं, उनको और गरीबी रेखा में ना डालें, उनको और सशक्त बनाएं, उनको गरीबी रेखा से बाहर निकालने की कोशिश करें, उनकी गरीबी को उन्मूलन करने का प्रयास करें। एक ऐसी प्रणाली और एक ऐसी संरचना का विकास करना है जो लोकतांत्रिक भी हो, लोगों द्वारा चुनी हुई हो और पारदर्शी हो, उसमें कोई छुपाव ना हो। अगर किसी भी तरीके का उनसे सवाल किया जाए तो उनके पास सवालों के जवाब हो, हर चीज का रिटर्न रिकॉर्ड हो, स्वच्छ हो, कुशल हो, काम करने में संपूर्ण हो, न्याय संगत हो, लोगों को न्याय भी मिले, संवेदनशील हो और जवाबदेह हो, लोगों के प्रति सेंसिटिव हो। ऐसा नहीं है कि लोग जो है पुल के नीचे आकर के उनकी जान जा रही है या ट्रेन में ऐसी चीजें हो रही हैं, मतलब जो जो प्रॉब्लम्स होती हैं ये सब कुछ हो रहा है और सरकार यहाँ पर चुप है, ना कोई मुआवजा दे रही है, ना उन चीजों को खत्म करने की कोशिश कर रही है कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो एक सरकार की या ये, अ, जो है एक सरकार की एक जिम्मेदारी बनती है कि वो लोगों के प्रति संवेदनशील रहे और लोगों को जवाब दे। इसीलिए कि सरकार ने यहाँ पर आरटीआई एक्ट भी लाया था, है ना। आरटीआई एक्ट आप लोगों को पता है ना, 2005 में आया था, राइट टू इंफॉर्मेशन, जिसमें हम लोग जो है सरकार से अपनी जवाब पूछ सकते हैं, जवाब मांग सकते हैं और सरकार की जिम्मेदारी है कि हमें यहाँ पर जवाब दे। ठीक है, यही एक अच्छी और एक बेहतर सरकार की पहचान है, ये पहचान है सरकार की। समझ गया सब लोग इस चीज को? अब एक, अ, एक अच्छी सरकार कैसे है, मतलब उसका हम उसके लिए क्या एक ऐसे मापदंड हम यहाँ पे लेके आ सकते हैं। पहला, भागीदारी। किसकी भागीदारी? हर एक की। ठीक है, हर एक को भागीदार बनाना। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एक ही जाति को या एक ही लिंग को आगे प्रमोट करो। सरकार की यह जिम्मेदारी है कि हर जाति, हर पंथ, हर लिंग, लिंग के लोगों की भागीदारी को यहाँ पर बढ़ाए, नागरिकों के को सम्मान दिया जाए और नागरिकों को यह भी याद दिलाया जाए कि आपकी कर्तव्य भी है। जैसे अगर मैं इंडिया का एग्जाम्पल दूं तो हमारे पास फंडामेंटल राइट्स, हमारे पास डीपीएसपी और हमारे पास फंडामेंटल ड्यूटी, तीनों चीजें हैं।
है ना हमारे पास हमारे पास आर्टिकल नंबर थर्टी फाइव से ट्वेल्व से लेकर के थर्टी फाइव तक हमारे मौलिक अधिकार लिखे हुए हैं, जिसमें हम लोगों को जो है सरकार, हमारे संविधान द्वारा वो अधिकार दिए जाते हैं और वो अधिकारों को पालन करें। थर्टी सिक्स से फिफ्टी वन तक डीपीएसपी है, जो कि सरकार की जिम्मेदारियों के रूप में यहाँ पर निकल के आए हैं। और फिर हमारी ड्यूटीज़ दी गई हैं आर्टिकल नंबर 51 ए में, जिससे हमें ये पता चलता है कि हमें भी अपने देश के प्रति जिम्मेदारियों को निभाना है। तो पार्टिसिपेशन की ज़रूरत है हर तरीके से, हर एक व्यक्ति के लिए। रूल ऑफ़ लॉ, विधि का शासन होना, जो लॉ है यही है कि भाई एक संरचना में ये सुनिश्चित किया जाता है कि मानव अधिकार सबके संरक्षित रहें। हमारे भारत में जितने भी मानव अधिकार हैं सब संरक्षित रहें, हर समाज का पिछड़ा वर्ग अपने आप को महसूस करे। इसके लिए मैं आपको साथ साथ एग्जाम्पल भी दे रही हूँ। अगर मैं पिछड़े वर्ग की बात करूँ, अनुसूचित जातियाँ, अनुसूचित जनजातियाँ, अदर बैकवर्ड क्लासेस, इनके लिए सरकार ने ये भी सुनिश्चित किया है कि इनके लिए N national commission for SC बनाई जाए। कौन से आर्टिकल में? आर्टिकल 338 के तहत। नेशनल कमीशन फॉर एसटी बनाई जाए आर्टिकल 338 ए, ओबीसी आर्टिकल 338 बी। तो यहाँ पर विधि का शासन ये कहता है कि हर एक यहाँ पर मानव अधिकार को सुरक्षित भी रखना है और पिछड़े वर्गों को यहाँ पर सेफ़ भी रखवाना है। ठीक है, तो ये सारी चीजें इसके तहत लिखी गई हैं। फिर आता है ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी का मतलब क्या है यहाँ पर? पारदर्शिता का होना। ये बहुत जरूरी है कि गवर्नमेंट को उनके सिटीजन्स के बारे में पता हो, मतलब सिटीजन्स को उनकी गवर्नमेंट के काम करने के तरीके को पता हो। सरकार जो भी डिसीजन ले रही है, उनको जो भी इम्प्लीमेंट कर रही है, उनके लिए पारदर्शिता होनी चाहिए, हर चीज की रिपोर्ट निकल के आनी चाहिए और लोगों को ये पता हो कि उनका टैक्स का पैसा, उनके यहाँ, उनको जितना भी यहाँ पर काम हो रहे हैं, उनका, उनके, उन पैसों को कहाँ लगाया जा रहा है। तो हर चीज के ऊपर एक पारदर्शिता का होना एक मुख्य पहचान है किसी भी शासन को अच्छा कहलाने के लिए। फिर उत्तरदायित्व होना, बिल्कुल अगर कोई भी एक, एक कोई भी डिसीजन लेने में डिले हो रहा है या फिर उसको इम्प्लीमेंट करने में डिले हो रहा है, तो यहाँ पे सरकार की जिम्मेदारी है कि अपने लोगों को इस चीज के बारे में बताए, यहाँ पर बताए, रीजन बताए और साथ ही साथ एक टाइम बताए कि भाई ये कब तक होगा। पर प्लस सहमति उन्मुख हो, कंसेंसस यहाँ पे लिया गया हो, क्योंकि देखो हर प्रकार के लोग हैं, हर प्रकार के लोगों के लिए क्या सही है, क्या गलत है, क्या उनके लिए जो है वो दीर्घ काल के लिए सही है और क्या उनके लिए यहाँ पर अल्पकाल के लिए सही है, उनके बारे में यहाँ पर लोगों को हर प्रकार से लोगों को लिया जाए, हर एक वैरायटी से लोगों को यहाँ पर लिया जाए, ताकि हर बेनिफिट हर सोसाइटी में, क्योंकि आप भी जानते हैं कि सोसाइटी जो है उसमें एक प्रकार के लोग नहीं होते हैं। सोसाइटी में भिन्न भिन्न प्रकार के, हर कल्चर के, हर लैंग्वेज के, हर तरीके के लोग आपको देखने को मिलेंगे। जब इतने भिन्न प्रकार के लोग होंगे तो उसके अंदर आपको ये भी जरूरत है कि हर प्रकार से लोगों को चुन करके आगे लेके आया जाए, ताकि वो एक लोग, एससी के लोग अपने एससी की जनता के लिए काम कर सके। एग्जाम्पल बता रही हूँ, ताकि हर एक को भला हो और ज्यादा से ज्यादा लोगों को भलाई तक हम पहुंचा सके। नेक्स्ट, इक्विटी एंड इंक्लूसिवनेस, समानता और समावेशिता। इसमें क्या है, सरकार अपने सभी नागरिकों के हितों का ध्यान रखते हुए ये सुनिश्चित करती है कि जितने भी अल्पसंख्यक, अनुसूचित जाति, जनजाति, महिलाएं हैं, इन सब का यहाँ पर ध्यान दिया जा रहा है। इसके हमारे पास, अगर मैं इंडिया के रिस्पेक्ट में बात करूं तो हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं इसके अंदर, ताकि ऐसा ना हो कि इन सब लोगों को बाकी सबसे जो है वो अलग उपेक्षित महसूस ना हो उनको। ठीक है, जैसे आर्टिकल 15 है, वो यही बात कहता है जो मैं यहाँ पे लिखी हूँ। लेकिन आर्टिकल 15 का क्लॉज 1, आर्टिकल 15 का क्लॉज 3 ये कहता है कि जितनी भी महिलाएं हैं, एस सी एस टी हैं, उनको आगे बढ़ाने के लिए सरकार नए नए स्टेप ले सकती है, जैसे रिजर्वेशन कर सकती है, इनके लिए अलग अलग स्कीम ला सकती है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, है ना, स्कीम आई फीमेल के लिए, फीमेल के लिए सीट्स का रिजर्वेशन होना शुरू हो गया, फीमेल के लिए अलग से कॉलेजेस बनने शुरू हो गए, प्रेग्नेंट फीमेल्स के लिए बहुत सारी स्कीम लेके आई सरकार, और ट्राइबल लोगों के लिए स्कीम लेकर आई, ट्राइफेड की एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई। तो ये सब सरकार क्यों करती है? ये सब सरकार करती है ताकि इन सब पिछड़ी जनजातियों को, जातियों को बाकी लोगों से किसी भी तरीके का अलग अपने आप को महसूस ना करें, सब एक साथ हैं और एक ही साथ आगे बढ़ेंगे, ये सुनिश्चित करती है सरकार ये सब कार्यों को करके। तो ये एक बड़ा कारण है, मतलब जो यहाँ समझाना चाह रही हूँ मैं, ये है। फिर प्रभावशीलता और दक्षता, ये भी चाहिए कि भाई जितने भी हमारे संसाधन उपलब्ध हैं उनका कैसे इस्तेमाल करना है। हमारे यहाँ पे बहुत से पोर्ट बने हुए हैं, हमारे बहुत सारी हमारी डिफेंस है, इनका हमें सही तरीके से कहाँ इस्तेमाल करना है, ये सब कार्य कौन देखेगा? एक एक कंट्री में गवर्नमेंट देखती है, कंट्री का शासन इस चीज को यहाँ पर देखता है, तो उसका उपयोग वहां पर वही डिसाइड करते हैं और उसी को आगे कैसे प्रोत्साहन करना है। हमारे जो हमारे इतने बुद्धिमत्ता वाले लोग हैं, हमारा इतना जो टैलेंट है साइंस को लेकर के, सरकार उसको किस तरीके से इम्प्लीमेंट करती है, तो सरकार पे ही सरकार पे ही डिपेंड करता है। तो ये एक एक अच्छी सरकार की जिम्मेदारी है जो सही राह की तरफ बढ़ती है। और इसमें लास्ट आता है जवाबदेही।
जवाबदेही क्या चीज है? अ, अगर कोई भी कोई भी ऐसा सार्वजनिक और निजी संस्थान है, वो ऐसा बहुत जरूरी है कि ऐसे संस्थानों को लोगों को जवाबदेही देनी है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जनता के हितों का ध्यान ना रखते हुए वो जनता के अगेंस्ट कुछ भी कर रहे हैं और उनसे कोई पूछ भी नहीं रहा है। जब तक, आप भी जानते हो यार, जब तक एग्जाम नहीं होगा पढ़ने का मन तो करेगा नहीं ना। वही बात है, अगर एग्जाम सर पे आ गया है तो पढ़ने का मन भी कर जाएगा। वही सेम चीज है यहाँ पर भी, अगर जवाबदेही यहाँ पर होगी तो बंदा काम भी अच्छे से करेगा। समझ रहे हो ना इस चीज को? तो सर पे पड़ती है ना, काम करना पड़ता है, वही बात है इसमें भी। ठीक है। अब सरकार ने इन सबको लाने के लिए नए नए स्टेप्स लिए, बिल्कुल ये सब मैंने यहाँ पर काट छांट के लिखे हैं। ये प्रोजेक्ट्स जैसे कि मिशन कर्मयोगी किससे जुड़ा हुआ है, ये भारत में लोक सेवा जो क्षमता है, सिविल सर्विसेज कैपेसिटी को बिल्ड करने के लिए, जिसके अंदर उनको कैसे हम, क्योंकि आप भी जानते हैं कि लोगों की सेवा में सिविल सर्विसेज होते हैं, चाहे आईएएस हो, आईपीएस हो, आईएफएस हो, आईआरएस हो, और जितने भी स्टेट लेवल पे होते हैं, इन सबको सरकार की सेवा, जनता की सेवा करनी होती है। तो इन जनता की सेवा करने वाले लोगों के लिए, सिविल सर्विसेज के लिए एक मिशन कर्मयोगी स्टार्ट किया गया है, जो उनको ये सब समझाएगा कि किस तरीके से जो है यहाँ पर कुशल सार्वजनिक सेवा को प्रदान किया जा सकता है। देन ई समीक्षा, ई समीक्षा एक ऐसा ई है ना, मतलब ऑनलाइन हो गया। यहाँ पर क्या किया गया सरकार द्वारा, ये चेक करने के लिए, ये एक मॉनिटर सिस्टम है, ये जो है सरकार के ऊपर निगरानी, सरकार के ऊपर कार्रवाई करने के लिए कि भाई आपको जो टाइम दिया गया था क्या आपने उस टाइम में सारी चीजें कंप्लीट करी है या नहीं। ये कैबिनेट सचिवालय ने निकाल के लाया है एनआईसी के साथ मिलकर के, जिसका काम ही यही है कि जितने भी इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स और प्रोजेक्ट सरकार तैयार करती है, क्या उनको इम्प्लीमेंट करा भी जा रहा है उस टाइम पर, जो जो टाइम डिसाइड किया गया है, क्या उस टाइम के ही के ही दायरे में रहते हुए ये सारी चीजें हुई हैं या नहीं हुई है। ये सब कौन डिसाइड करता है, ये सब भी मतलब इसी के तहत डिसाइड किया गया है। ई ऑफिस मिशन मोड, इसमें क्या होता है ई ऑफिस मिशन मोड, इसमें बेसिकली जितनी भी हमारी मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स हैं उनको ये बोला गया है कि भाई अगर आप यहाँ पर एक बेहतर रूप से काम करना चाहते हैं, कुशल रूप से काम करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर कागज रहित कार्यालय रहेंगे। आज तो सब कुछ डिजिटल हो गया है, आप जो ये मेरा लेक्चर सुन रहे हो यूट्यूब पर, ये भी तो डिजिटल है। आप भी तो घर बैठे बैठे पूरे एक एक दिन के current affair study for civil services के माध्यम से सुन सकते हैं, राइट। तो ये भी क्या है, ये भी तो एक ई मिशन ही है ना, जो कि आपको प्रोवाइड कर रहा है। ऐसे ही यहाँ पर एक ई मिशन जो कि ऑफिस के लिए बनाया गया है ताकि आप बेटर रूप से काम करें और ये पेपर्स के चक्कर में ना फंसे रहें। फिर नियुक्तियों के लिए दस्तावेज का स्वयं प्रमाण, अब ये भी सरकार ने कर दिया, आप सेल्फ सर्टिफाइड करो, है ना, सब लोग करते हैं ना, सेल्फ अटेस्ट करते हैं। आप जो भी आपका एक पूरा एक पेज होता है उसमें आप क्या करते हो, खुद के साइन करते हो, क्योंकि आप जो भी है हर चीज के लिए खुद ही जिम्मेदार हो।
और सरकार ने एक और नई चीज करी कि ग्रुप बी और सी पोस्ट के लिए यहाँ पर इंटरव्यू का हटा दिया गया। जनवरी 2016 से इंटरव्यू को खत्म कर दिया गया, जितनी भी नॉन गस्टेड पोस्ट हैं ग्रुप बी और सी, हाँ ग्रुप ए पोस्ट के लिए बिल्कुल इंटरव्यू रहेगा, बाकियों के लिए इंटरव्यू को यहाँ पर हटा दिया गया। सिटीजन का चार्टर निकाला, नागरिक का घोषणा पत्र यहाँ पर निकाला गया है, रेगुलर बेसिस पे निकाला जाता रहा है और हर जगह पर आपको ये वेबसाइट्स पर उनकी अपडेट हुआ मिला मिलेगा भी। आप किसी भी वेबसाइट पर जाके चेक करोगे, आपको लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर ये चीज दिखेगी, लिखी हुई होती है। फिर नीति आयोग एक नए कॉन्सेप्ट के साथ आई। नीति आयोग ने क्या निकाला? गुड गवर्नेंस इंडेक्स, सूचकांक निकालना शुरू किया सूचना सुशासन का कि भाई कौन सी राज्य जो है वो उसमें आगे बढ़ रही है, कौन सा राज्य, कौन सा राज्य और कौन सी यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश इसमें आगे बढ़ रहा है। कौन निकालता है? नीति आयोग। फिर ई गवर्नेंस के ऊपर, ई गवर्नेंस के ऊपर राष्ट्रीय का सम्मेलन यहाँ पर किया गया है। इस सम्मेलन में जितने भी ई है, मतलब कि किस तरीके से हम यहाँ पर गवर्नमेंट्स को यहाँ पर बढ़ा सकते हैं, बहुत अलग-अलग एक्सपर्ट इंटेलेक्चुअल्स को यहाँ पर बुलाया जाता है जो ये बताएंगे कि सुशासन करने के लिए क्या-क्या नई-नई तकनीकों का इस्तेमाल किया जा सकता है। और ये होता है, ये हर जो है हर साल इसको यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाता है। फिर इसके बाद जितनी भी शिकायत निवारण होती है, उस शिकायत निवारण और निगरानी रखने के लिए केंद्र का यहाँ पर जो है वो योगदान किया गया। गवर्नमेंट बहुत सारे ऐसे जो है मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स बना रही जिनका काम क्या होगा, जितनी भी समस्याएं हैं लोगों के, जितने भी दुख हैं, जितनी भी परेशानियां हैं, उसको जानने के लिए यहाँ पर जो है स्टेप लिए जाए। सरकार ये चीज चाह रही है और इसके लिए टाइम सुनिश्चित कर दिया जाए और इस व्यवस्था के माध्यम से शिकायत के निवारण में भी कमी आई है, ठीक है ना। प्लस अब सरकार ने और भी इनिशिएटिव लिए, पंचायती राज लेके आई, seven Panchayati Raj seventy third constitutional amendment act 1992 लेके आई। आरटीआई एक्ट लाया गया। आरटीआई एक्ट कब लाया गया? 2005 में, ताकि आप सरकार से जवाब मांग सको। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, सहकारी संघवाद, क्या होता है सहकारी संघवाद? ये कॉन्सेप्ट है नीति आयोग का। नीति आयोग जो है वो सहकारी संघवाद के कॉन्सेप्ट पे बढ़ती है आगे, जो कि ये कहता है कि हर एक व्यक्ति को यहाँ पर जितने भी हर एक यहाँ पर व्यक्ति हैं उनको ये चीज की जो भी फेडरलिज्म है, जो भी संघवाद है, वो यहाँ पर कोऑपरेशन से बढ़ाना है। वो हमें एक दूसरे की मदद करते हो, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, जैसे अभी मैं एक एग्जांपल लूं तो अभी केंद्र में कौन सी सरकार है? बीजेपी की, और बाकी जगह पे हो सकता है हर जगह पे बीजेपी की ना हो, कई जगह पे कांग्रेस की हो, कई जगह पे बीएसपी की हो, कई जगह पे तृणमूल की हो, तो अलग-अलग सरकारें हो सकती हैं। तो अलग-अलग सरकारें होने के माध्यम से राज्य में अलग सरकार और केंद्र में अलग सरकार के बीच में बहुत ज्यादा रस्साकशी होना, परेशानियां होती हैं। तो वहां पे नीति आयोग का काम आता है बैलेंस बनाने का, उसे ही हम कहते हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, चीजों को यहाँ पर बढ़ाना। एक एग्जाम्पल देती हूँ मैं आपको।
कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म में। अब एक स्कीम आई है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बड़ी सिंपल स्कीम का एग्जाम्पल ले रही हूँ मैं। अब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी स्कीम, आप सोचो क्या केरल में उसका इतना इंपॉर्टेंस होगा? केरल भी तो एक राज्य है, पर केरल में इस चीज का उतना इंपॉर्टेंस नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी वहां पर जो साक्षरता दर है वो बहुत सही है, 93% साक्षरता दर है एज पर दी 2011 की जनगणना। तो वहां पर उतना रेलिवेंस नहीं है, लेकिन इसका रेलिवेंस हरियाणा जैसी स्टेट्स में काफी ज्यादा है। तो इससे मैं ये कह सकती हूँ कि भाई एक स्कीम को एक जगह पर दूसरी जगह इंप्लीमेंट अलग-अलग तरीके से करना होगा। तो ये काम कौन करेगा? नीति आयोग, राइट। ऐसे प्रोग्राम्स को लॉन्च करा है, प्रगति हो गया। और हम लोग जो है इवन एक गुड गवर्नेंस डे भी मनाते हैं 25 दिसंबर को। वैसे इसके पीछे का रीजन है अटल बिहारी वाजपेयी जी जो है हमारे पूर्व भूतपूर्व प्रधानमंत्री जो नहीं है, उनके बर्थडे वाले दिन इसको मनाया जाता है। क्लियर है? अभी हम पढ़ेंगे इसके बारे में भी। क्लियर हुआ सबको यहाँ तक? मैंने बहुत डिटेल में आपको सारा चीजें समझाई है, इसको कंप्लीट कर लीजिएगा यहाँ पर। तो इसको आप ये गुड गवर्नेंस का आप जब आंसर एग्जाम में आता है जीएस पेपर 2 में, तो आप सेम ऐसा ही फ्लो चार्ट बना सकते हैं। आप गुड गवर्नेंस बीच में लिखेंगे और गुड गवर्नेंस के जो सूचकांक हैं सुशासन के, वो आप यहाँ पर साइडों में लिखकर अपना एक्सप्लेन कर सकते हैं। क्लियर हुआ सबको यहाँ तक? ठीक है, चलिए तीसरे आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं, इंडिया और नेपाल के रिलेशन में। कई बार इंडिया और नेपाल के रिलेशंस के बारे में आपको मैं काफी बार एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि क्या है इंडिया नेपाल के रिलेशंस। अब मैं आपको बताऊंगी कि इंडिया नेपाल के रिलेशन में अभी नई क्या चीज हुई है। नई चीज कुछ ऐसी हुई है कि जितने भी हमारे यहाँ पर अभी इंडिया और नेपाल के प्रॉब्लम चल रही थी, उसमें एक खुशखबरी ये है कि यहाँ पर जो है अगर हम हाइड्रो पावर में ट्रेड करते हैं, पन विद्युत व्यापार में करते हैं, तो ये एक नया एक रूप शामिल हो सकता है। ठीक है, क्योंकि अभी इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया जो है अपोज कर रहा है, अगर जितने भी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर होते हैं उसमें चाइना के कॉन्ट्रैक्टर का यूज नहीं होगा, तो इसकी वजह से यहाँ पर Tamkoshi hydro power project delay चल रहा है। तो अब नेपाल की गवर्नमेंट ने यहाँ पर क्या बोला, नेपाल की सरकार ने भारत से बांग्लादेश जो इस विद्युत आपूर्ति को खरीदने का इच्छुक है उनको भी यहाँ पर जो है अनुमति देने का आग्रह किया है। अभी क्या हो रहा है कि इंडिया और नेपाल के बीच में जो ये हाइड्रो पावर के इश्यूज हैं वो काफी सारे हैं। तो क्या हो रहा है कि अभी जब जो वहां के कंट्रोल है सारा वो इंडिया के इंजीनियर्स देख रहे हैं, ठीक है, और नेपाल जो है यहाँ पर वो भारत पर जानबूझकर रखरखाव प्रतियोगी का प्रौद्योगिकी का हस्तांतरण ना करने का आरोप लगा रहा है, ठीक है। अब बात यह है कि दोनों ही दोनों ही कंट्री के बीच में अभी क्या है, वाटर इश्यूज हो रहे हैं। नेपाल हमेशा ही इंडिया के ऊपर ये इल्जाम जो है आरोप लगा रहा है कि नेपाल जो है, जो भारत जो है वो कोसी और गंडक जैसी जल विद्युत परियोजनाओं से नाजायज लाभ उठाता है। कोसी और गंडक जो है दोनों ही गंगा की एक ट्रिब्यूटरीज हैं, और नेपाल ऐसा कहता है कि इसके ऊपर डैम बना के इसके ऊपर जो जल विद्युत प्रोजेक्ट्स होते हैं, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स, उनको लगा के इंडिया जो है बहुत ज्यादा नाजायज फायदा उठा रहे हैं। और जो वहाँ के माओवादी हैं वो भी नियमित रूप से जो है जल विद्युत क्षेत्र में भारत का जो निवेश हो रहा है उसका विरोध कर रहे हैं, क्योंकि निवेश के मामले में जो है आ, भारत जो है उन क्षेत्रों को प्राथमिकता दे रहा है जहाँ पे मधेसी जो लोग हैं, जो कि तराई रीजन में रहते हैं वहाँ के, उनको लाभान्वित हो, क्योंकि मधेसी वहाँ पे रहते हैं माइनॉरिटी में, ये अल्पसंख्यक हैं और ये बहुत ज्यादा जो है अभी सरकार से अपनी खुश नहीं है, इनके जो माइनॉरिटी में है सरकार इनकी बात नहीं मानती है। तो इंडिया कोशिश कर रहा है कि इनको भी यहाँ पर फायदा हो। ये बिल्कुल ना नीचे के रीजन में, नेपाल का मैप आपने देखा होगा ऐसा बना हुआ है, तो नेपाल के मैप के नीचे वाला जो निचला रीजन है यहाँ पे ज्यादातर उनका रहना है। इंडिया ने कई बार यहाँ पर जो है इस चीज के लिए मना किया, भारत ने कई बार पर्वत का जो क्षेत्र है, क्योंकि देखो नेपाल का ऐसा मैप है, ठीक है, इसके नीचे वाला जो रीजन है ना ये वाला, ये तराई है, ऊपर जो है बड़े बड़े पहाड़ है, है ना, बिल्कुल ऊपर बड़े बड़े पर्वत है, जैसे कि आप माउंट एवरेस्ट जानते हैं, मकालू है, अन्नपूर्णा है, कई प्रकार के ऐसे पर्वत हैं। तो जो भारत है ना वो मना करता है यहाँ पर, ठीक है। तो नेपाली जो है वो पर्वत दृष्टि के क्षेत्र से बहुत ही नाजुक है, इसकी वजह से भारत में जो है भारत विरोधी भावनाएं बढ़ रही हैं। 2012 में भी नेपाल ने जन विद्युत परियोजनाओं के लिए चीन को ए one point eight billion dollar के अति, अनुबंध यहाँ पे किया था और उनको मंजूरी भी दी थी। और वर्तमान में जो है दोनों के बीच में जो है कोई एक्ट नहीं बने हुए, कोई अग्रीमेंट साइन नहीं है। तो जल विद्युत क्षेत्र में जो नियंत्रण है वो अभी तक नेपाल का ही जो है ना उसमें भी कोई स्पष्ट नहीं यहाँ पर आ रहा है, जिसकी वजह से जल विद्युत के जितने भी जितनी भी चीजें हैं ना उसमें अभी भी काफी ज्यादा इश्यूज आ रहे हैं। तो क्या है ना कि अभी दोनों के बीच में ये प्रॉब्लम चल रही है जल विद्युत कार्यक्रम को लेके। अगर इसको ठीक करना है, मान लो अगर ये आगे चल के ठीक भी हो जाते, क्योंकि इश्यूज तो बहुत है, इश्यूज हमारे उनके साथ भारत विरोधी भावनाओं को कह लो, मधेसी के ऊपर जो प्रॉब्लम आई थी वो कह लो, और काला पानी के ऊपर जो डिस्प्यूट है, काला पानी डिस्प्यूट, लिम्पियाधुरा और लिपुलेख का डिस्प्यूट, ये भी अभी तक वहां पे चल रहा है। प्लस इंडिया के ये जो अभी हाइड्रो पावर के प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं ये भी इशू है। तो इश्यूज तो अभी काफी सारे चल रहे हैं, लेकिन उनको सुलझाने के लिए अभी तक दोनों कंट्री ने प्रॉपर जो है प्रयास उसके लिए यहाँ पर नहीं करा है। कुछ नया रूप में जो प्रयास होना चाहिए वो यहाँ पर अभी नहीं किया गया है। होना चाहिए, होगा आगे आने वाले समय में, पर अभी फिलहाल की अगर मैं बात करूं तो अभी उसके लिए कोई नया प्रयास नहीं किया गया है जिसकी जरूरत है। दोनों दोनों साइड से जरूरत है, आई एम नॉट सेइंग एक साइड से जरूरत है, बिल्कुल दोनों तरफ से जरूरत है, दोनों तरफ से जरूरत पड़ेगी इसकी, ये चीज ठीक होती जाएगी तो दोनों देशों के जो रिश्ते हैं वो मजबूत बनते जाएंगे। उसके लिए क्या होना चाहिए, अब देखो यहाँ पर सरकार को, दोनों सरकारों को, मैं एक की बिल्कुल बात नहीं कर रही क्योंकि ये जो चीजें चलती है वो दो तरफा चलती है, ताली एक हाथ से नहीं बजा सकते हो यहाँ पर तो बिल्कुल नहीं।
तो जितने भी जल विद्युत सहयोग है उनको अगर उनको सुचारू रूप से जारी रखना है तो दोनों सरकारों की जिम्मेदारी है कि जितनी भी तकनीकी और कानूनी उपाय हैं उसको कंप्लीट कर लो, जितनी भी फॉर्मेलिटीज होती है ना लीगल वाली वो कंप्लीट करो। और इन सब कामों को करने के लिए एक स्वतंत्र नियामक की स्थापना करनी चाहिए, एक इंडिपेंडेंट तरीके से नियामक बनाना चाहिए जो जितनी भी ये ऊर्जा है उसको उत्पाद करना, उसका पारेषण, उसका वितरण सारा देख सके, हर चीज वो ही देखे सिर्फ, ठीक है। दोनों देशों की तरफ से लोग वहां पे शामिल होने चाहिए। ये एक तरीके है कि भाई क्या सुलझाने के लिए किया जा सकता है। फिर इसके बाद दोनों कंट्रीज के बीच में क्या बनाया जाए, एक जो है एक ट्रांसमिशन नेटवर्क बनाने की जरूरत है नेपाल की, की तरफ से। ट्रांजिट फैसिलिटीज, ट्रांजिट सुविधा मतलब होता है ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा इंडिया को यहाँ पर देनी चाहिए ताकि नेपाल की इलेक्ट्रिसिटी को एक्सपोर्ट किया जा सके और प्राइवेट अगर चाहे तो प्राइवेट कंपनीज का भी यहाँ पर कोऑपरेशन लिया जा सकता है। अगर प्राइवेट सेक्टर को भी यहाँ पर बढ़ाया जाता है इन केस, तो उससे क्या होगा कि दोनों कंट्रीज यहाँ पर आपस में, अ, रिश्तों को सुधार सकती हैं, ठीक है, और काम भी जल्दी हो सकता है, ये तो आप भी जानते हैं। तो इस तरीके से ये चीजें की जा सकती हैं दोनों देशों को अपने रिश्तों को मजबूत करने के लिए। तो ये पूरा जो मैंने आपको बताया है ये इंडिया और नेपाल का मैंने आपको कोई बैकग्राउंड वगैरह नहीं समझाया, मैंने सिर्फ ये बताया कि अभी क्या चल रहा है, अभी जो है जो इशू है और इसको सुलझाने के लिए क्या स्टेप है, सिर्फ प्रेजेंट के, इसमें कुछ पुराना नहीं है, कुछ भी नहीं है ऐसा, सिर्फ प्रेजेंट में क्या-क्या चीजें चल रही हैं और क्या उनको सुलझाने के लिए दोनों सरकारों द्वारा किया जा सकता है। सबको क्लियर हो गया यहाँ तक? ये है आपका पूरा आर्टिकल, पूरा टॉपिक किससे जुड़ा हुआ, जितना भी आप लोगों ने अभी पढ़ा है ये आपको पूरा याद रखना है। बढ़ते हैं हमारे फोर्थ आर्टिकल की तरफ, वो है नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल। अब नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल न्यूज में क्यों है या ये नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल आई कहाँ से, मैं आपको थोड़ा सा समझा देती हूँ। पहले मैं इस टॉपिक को पे पूरा आने से पहले मैं आपको एक छोटा सा यहाँ पर टॉपिक समझाना चाहती हूँ कि ये क्या चीज है। देखिए यहाँ पे समझा रही हूँ मैं आपको, ठीक है। देखो भाई, जब हमारा एक स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट पास हुआ 1956 में, तो पूरे भारत को जो है यहाँ पर 5 जोन्स में बांट दिया गया। पूरे भारत को 5 जोन्स में डिवाइड कर दिया गया। एक मिनट रुकेंगे जरा, थोड़ा सा टैबलेट थोड़ा सही नहीं चल रहा। हाँ भाई, अब समझेंगे। पूरे भारत को 5 जोन्स में बांट दिया गया, जिसमें नॉर्थ ईस्टर्न में एक भी जोन नहीं था। 1956 में जवाहरलाल नेहरू द्वारा ये स्टेप लिया गया था और पूरे भारत को यहाँ पर 1956 में 5 जोन्स में बांट दिया गया। कौन सा?
North, south, east, west, central, उत्तर, दक्षिण, मध्य, पूर्व, पश्चिम में पाँच में बांट दिया गया। और इन पाँचों में बांटने के बाद यहाँ पर क्या किया गया, इन पाँचों में बांटने के बाद सब स्टेट्स को बांट दिया गया कि भाई ये इस जोन में आएँगे। लेकिन ये स्टेट्स को जो हमने जोन वाइज बांटा उसमें नॉर्थ ईस्ट को इंक्लूड नहीं किया। नॉर्थ ईस्ट को जाके 1971 में बनाया गया, जब यहाँ पर हर नॉर्थ ईस्ट स्टेट जो है वो अलग-अलग यहाँ पर हो चुकी थी। तो यही पढ़ेंगे यहाँ पर, यहाँ देखेंगे ये नॉर्थ ईस्ट काउंसिल जो है वो नॉर्थ ईस्ट के लिए सिर्फ नॉर्थ ईस्ट की मिनिस्ट्री में आती है, नॉर्थ ईस्टर्न एक्ट के बाद आती है। ये किसी भी जोनल काउंसिल का पार्ट नहीं है, नहीं है, ठीक है, जिसमें आज के समय की आठ स्टेट्स आती हैं, सेवन सिस्टर्स और एक सिक्किम। 1972 में इसने अपना काम करना शुरू किया था, जिसमें नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल में कौन होते हैं, यहाँ पर सबके जो गवर्नर और चीफ मिनिस्टर है वो आकर यहाँ पे बैठते हैं, जिसका मेन काम क्या होता है, काम पढ़ेंगे इधर। इसका काम होता है जो भी स्टेट्स है उनकी प्रॉब्लम्स को यहाँ पे लेके आना, सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट की गवर्नमेंट को ये बताना कि इस पर्टिकुलर मैटर में क्या एक्शन लिया जा सकता है, आप इस क्षेत्र में आर्थिक और सामाजिक योजना क्या बना सकते हैं, दो भी दो कोई दो जो स्टेट्स है आपस में उनके रिश्ते ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन में, डिफेंस में कैसे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन की भी जरूरत है, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए हमें ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत होती है, तो वो ट्रांसपोर्टेशन कैसे की जा सकती है, ऐसे प्रोजेक्ट इलेक्ट्रिसिटी या फ्लड को कंट्रोल करने के प्रोजेक्ट कैसे कंट्रोल किए जा सकते हैं, बैलेंस कैसे बना सकते हैं दो राज्यों के बीच में, जहाँ पर जितनी भी नॉर्थ ईस्ट है, क्योंकि आपको भी पता है कि जितना भी नॉर्थ ईस्ट है यहाँ पर ये लोग सब जो उत्तर पूर्वी है उसमें ये पूरा एक कॉमन इंटरेस्ट शेयर करते हैं, वहाँ पे ट्राइबल पॉपुलेशन भी ज्यादा है और हिल हिली एरियाज है, पूर्वांचल में आता है, तो ये सब जो है यहाँ पर इन सब चीजों में ये एक अपना रीजन का प्लान बनाना, ठीक है, स्टेट का प्लान बनाना, उस एरिया में क्या जरूरत है रीजनल प्लान्स की, उसमें क्या-क्या स्कीम इंप्लीमेंट की जा सकती है, सरकार को इसके बारे में बताना, यहाँ तक सरकार तक यहाँ पे सारी बातों को पहुंचाना, ये सब किसकी जिम्मेदारी होती है, ये सारी की सारी जिम्मेदारी होती है नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल की। समझ गए? तो अभी न्यूज क्या, ये तो मैंने आपको पूरा बैकग्राउंड समझाया कि नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल क्या होती है। अब पता है न्यूज क्या है, यहाँ पर जो नरेंद्र मोदी जी हैं उन्होंने यहाँ पर ये बोला है कि जो केंद्र सरकार है वो act fast for north east और act first for north east का पालन कर रही है। वो ये कह रही है कि भाई उत्तर पूर्वी के लिए हम एक्ट फास्ट भी कर रहे हैं और जल्दी भी कर जल्दी भी कर रहे हैं और उनके लिए भी सबसे पहले कर रही हैं। ये जब उन्होंने नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल की जो गोल्डन जुबली हो गई है ना, उसके लिए पचास साल से ज्यादा कंप्लीट हो गए हैं, तो उसके लिए बोला कि भाई मेघालय में हो रही थी, मेघालय की कैपिटल शिलोंग में, उन्होंने बोला कि नॉर्थ ईस्टर्न के लिए हम सात लाख करोड़ जो है यहाँ पर स्पेंड कर रहे थे।
ठीक है, पहले दो लाख करोड़ इस्तेमाल किए जा रहे थे, उसकी तुलना में यहाँ पर अब कितने खर्च किए जा रहे हैं, सात लाख करोड़ रुपए, ताकि हमारे जितने भी नॉर्थ ईस्टर्न के लोग हैं वो अपने आप को भारत से कटा महसूस ना करें और उनको हम एक साथ यहाँ पर जोड़ के रख सकें। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या बन गया, हमारे लिए एग्जाम में बनेगा नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल क्या चीज है, ठीक है ना। चलिए क्लियर हो गया सबको यहाँ तक। अब हम बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट हमारे फिफ्थ आर्टिकल की तरफ। आईएनएस मार्मागांव अभी रिसेंटली न्यूज में है, अभी इसको रिसेंटली कमीशन किया गया, कमीशन का मतलब इसको मंजूरी दे दी गई है। ये एक भारत की पी बी फिफ्टीन क्लास की एक ऐसा दूसरा युद्धपोत है जो कि स्वदेशी है, भारत में निर्मित है। स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है, हर एक मिसाइल को डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटी रखता है। हमारी आईएनएस मार्मागांव जो है वो सेकंड ऐसी शिप है जो कि यहाँ पर रक्षा मंत्री हमारे राजनाथ सिंह द्वारा नेवल डॉकयार्ड में, जो मुंबई में है, वहां पर इसको कमीशन किया गया है। ये भारत में पूरी तरीके से बिल्ड है और इसकी जो है आज की आज की जितनी भी मिसाइलें वाहक है उनको ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, ठीक है। साथ ही साथ इसमें जितना भी इस्तेमाल किया गया है वो 75% से अधिक स्वदेशी सामग्री को यहाँ पर इस्तेमाल किया, जिससे हम ये बता सकते हैं कि भारत भी अब जो है डिफेंस के मामले में धीरे-धीरे स्वदेशी होता जा रहा है, ठीक है। हमारी प्रगतिशील जो है वो अपनी उत्पादन की जितनी भी हमारी क्षमताएं हैं उसका एक बेहतरीन उदाहरण के रूप में निकल के आ रहा है। ये युद्धपोत जो है हमारे देश के साथ साथ दुनिया भर में भी हमारे जितने भी मित्र देश है, मैं मैं मित्र देशों की बात कर रही हूँ, स्पेशली लिखा है यहाँ पर, उनकी भी वर्तमान और भविष्य की जितनी भी आवश्यकताएं हैं उनको पूर्ति करने में मदद कर सकता है, राइट। इसकी जो है 7400 टन का है ये, लंबाई इसकी 163 मीटर, चौड़ाई इसकी 17 मीटर है। मार्मागांव यहाँ पर जो है ये बिल्कुल ऐसे जो है जितनी भी मिसाइलें हैं उनको यहाँ पर सतह पर मार कर गिराने वाली, हवा में मार कर गिराने वाली मिसाइलों के लिए यहाँ पर कारगर साबित हुआ है। इसके अंदर नए नए रडार को भी बनाया गया, निगरानी रडार जो है वो आधुनिक तरीके से लगाया गया है, जिसमें जो भी डेटा है वो यहाँ पर आप यहाँ पर हासिल कर सकते हो। प्लस साथ ही साथ इसके अंदर पनडुब्बी, यहाँ पर रॉकेट को लॉन्च करना, टर्पीडो को लॉन्च करना, टर्पीडो पता है सबको, जिसको नहीं पता मैं उसको यही कहूंगी, जिसको नहीं पता है वो गाजी अटैक मूवी एक बार देखें, उसको अपने आप समझ में आ जाएगा टर्पीडोज क्या होते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे समझाना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, तो जिसको नहीं पता है आप लोगों में से वो एक छोटा सा काम करे, मूवी जरूर देखिए एक बार, गाजी अटैक बहुत बेहतरीन मूवी है, बहुत कुछ सीखने को भी आपको उससे मिलेगा, काफी अच्छी मूवी है, तो एक बार उसको जरूर देखिएगा, आपको पूरा पता चल जाएगा कि ये क्या चीज है।
ठीक है, तो ये सब ये काम करने के लिए कैपेबल है। ये पूरी जो मार्मगांव आईएनएस है, मार्मगांव पता है क्या है? मार्मगांव ये गोवा के पोर्ट का नाम है। इसका नाम क्यों रखा गया मार्मगांव? क्योंकि ये एक गोवा की पोर्ट है, गोवा में ना एक पोर्ट है इसके नाम पर, उसी से लगाया गया है इसका नाम भी। ठीक है, हिंद महासागर के क्षेत्र में ये काफी अच्छी जो है, अगर कभी संभावित होती है युद्ध की स्थिति भी, तब भी अपना मिशन और कार्य कारण जो भी इसका कार्य दिया गया इसको पूरा करने में ये काफी बढ़िया शामिल हो सकता है। ठीक है, इसको जो है युद्धपोत को 17 सितंबर 2016 को लॉन्च किया गया था और 19 दिसंबर 2021 को गोवा के जब सौ, सौ सा, साठ साल कंप्लीट हुए थे, है ना, क्यों ये 60 साल क्यों लिख रहे हैं, 1961 में हुआ था। 1961 में गोवा को आजादी मिली थी तो उसका प्रशिक्षण शुरू किया गया था। ठीक है, क्योंकि इस दिन क्या है, अठारह उन्नीस दिसंबर ही क्यों चूज किया गया, क्योंकि उस दिन क्या हुआ था, उन्नीस दिसंबर को गोवा को आजादी मिली थी। ठीक है, तो तब ये शुरुआत किया गया था। तो ये आप उसकी पिक्चर देख सकते हैं, आईएनएस मार्मगांव, भारत का झंडा यहाँ पर देख सकते हैं। ये है पूरा आईएनएस मार्मगांव। इसकी जो कॉस्ट लगी है वो आप देख सकते हो कितने रुपए में बना है, उनतीस हजार करोड़ में इसको बनाया गया है। ठीक है, और ये इंडिया और इसराइल द्वारा ज्वाइंटली डेवलप्ड है। क्लियर हुआ सबको आईएनएस मार्मगांव? ये सारी चीजें आपसे पूछी जा सकती हैं, कब क्या कैसे। यहाँ पर ये हमारी इंडिया की नेवी को एक नए रूप में जो है एक उजागर करने में महत्वपूर्ण है, काफी बड़ा इसका योगदान है, नए रूप से ये मदद करने में हेल्प यहाँ पर कर सकता है। क्लियर हुआ सबको यहाँ तक? तो ये है आपका पूरा मार्मगांव के ऊपर आर्टिकल जो आपसे पूछा जा सकता है। चलिए बढ़ते हैं हमारे लास्ट आर्टिकल की तरफ। हमारा लास्ट आर्टिकल है बॉर्डर मैनेजमेंट। ये मैंने आर्टिकल क्यों लिया है, क्योंकि अभी रिसेंटली ही इंडिया और तवांग का यहाँ पर, मतलब इंडिया और चाइना का यहाँ पर अभी इशू आया है, क्योंकि बॉर्डर मैनेजमेंट यहाँ पर सही नहीं है। देखो बेसिकली बात यह है कि ब्रिटिश जो है उन्हीं की वजह से आज भी हमारा बॉर्डर सही तरीके से मैनेज नहीं है। बॉर्डर वो होता है जो दोनों कंट्रीज द्वारा एक्सेप्ट किया जाए, जैसे Radcliffe line India Pakistan के बीच में शुरू हो जाती है, दो हजार चौबीस सौ किलोमीटर की है, गुजरात से अखनूर तक पहुंचती है। तो इंटरनेशनल बॉर्डर दोनों कंट्री द्वारा यहाँ पर बन, जो है मानना जरूरी होता है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर जो इंडिया और पाकिस्तान है वहां पर बीएसएफ बनाई गई है, बीएसएफ पूरा यहाँ पर पूरा चेक करती है, चेक पोस्ट एंट्री अलाउ सब कुछ ये बीएसएफ चेक करती है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर आता है। उस लाइन ऑफ कंट्रोल जो कि इंडिया और पाकिस्तान के जो वॉर हुआ था 1947, उसके बाद जो एक सीज फायर युद्ध विराम रेखा जो बना दी गई थी, वही संघर्ष में यहाँ पर आई है। मतलब ये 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 जो है वो एक यहाँ पर मापदंड के रूप में आया है।
ठीक है, और इसका नाम जो है लाइन ऑफ कंट्रोल रख दिया गया था जब शिमला अग्रीमेंट साइन किया गया था, तब इसका नया नाम दिया गया था। ठीक है, तो यहाँ पर जो है दोनों के बीच में एक बॉर्डर है। अब यहाँ पर आप मैप में देखेंगे, यहाँ पर इस तरीके की लाइन है ये वाली, ये सब बॉर्डर हम लोग शेयर करते हैं। हम पहले पाकि अफगानिस्तान के साथ उधर पीओके के रीजन में शेयर करते हैं, हमारा ही पार्ट है पीओके, याद रखिएगा सब लोग। इंडो चाइना 3488 किलोमीटर इस तरफ से शेयर करते हैं अक्साई चिन की से, और यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, इन सब रीजन से शेयर करते हैं। ये हमारी 7516.6 किलोमीटर की कोस्टल लाइन भी है। सबसे बड़ा बॉर्डर हम लोग बांग्लादेश के साथ शेयर करते हैं, 4096.7 किलोमीटर। म्यांमार के साथ हमारे बॉर्डर डिस्प्यूट सॉल्व्ड है। भूटान के साथ 699, 699 किलोमीटर का बॉर्डर, ये भी पीसफुल है। सबसे ज्यादा इशू किस तरफ है हमारा? हमारा इधर, इधर चाइना, इधर पाकिस्तान में, इधर सर क्रीक लाइन की तरफ, इधर पीओके की तरफ, चाइना अक्साई चिन की तरफ, यहाँ पे अभी हमारे डिस्प्यूट्स चल रहे हैं, इनको सॉल्व करने की जरूरत है। और जो आप ये वाली लाइन देखते हैं ना, ये L L A C, line of actual control, ठीक है। देखो एलओसी तो सही बना दी गई, एलओसी तो चलो यहाँ पर मानती भी है आर्मी, ठीक है, पीओके मानते हैं क्यों गलत तरीके से अपनाया गया है, लेकिन एलएसी का तो यहाँ पर कोई एक सीक्वेंस है ही नहीं। एलएसी यहाँ पर जो है वो चाइना के जो प्राइम मिनिस्टर हैं यहाँ पर ज़ोउ एनलाई, उन्होंने अपना जो प्राइम मिनिस्टर नेहरू को यहाँ पर एक लेटर लिखा था, वहां पर उन्होंने उसके बारे में बताया था कि वो मैकमोहन लाइन को तो मानते ही नहीं है। तो चाइना के साथ जो हमारे बॉर्डर्स हैं यहाँ पर, ये तो मैंने आपको बता ही रखा है कई बार, ये एक इशू क्रिएट करते हैं यहाँ पर कोई ना कोई प्रकार का, क्योंकि चाइना जो है वो यही चाहता है, उसकी एक अनरियलिस्टिक, अनरियलिस्टिक मतलब जिसका कोई सिर पैर नहीं है, पर चाइना चाहता है कि हमें सारा हिस्सा चाहिए, हमें इधर का भी हिस्सा चाहिए, हमें वो भी चाहिए। चाइना तो ये कहता है भाई, देखो लिख रही हूं मैं यहाँ पर, one palm and five finger policy. उसकी एक पाम, एक हथेली चाइना किसको कहता है भाई? तिब्बत को। और ये ये कोई पॉलिसी लिखी हुई नहीं है, पर ऐसी ही मानी जाती रही है। फाइव फिंगर कौन सी है? लद्दाख, हमारा लद्दाख, हमारा सिक्किम और हमारा अरुणाचल प्रदेश और नेपाल और भूटान। ऐसा चाइना का कहना है कि ये सब तिब्बत के ही साउथ में, दक्षिण के एक्सटेंशन है जो कि जो है चाइना चाहता है। तो ये सब लैंड बॉर्डर का डिस्प्यूट्स आ रहा है बेसिकली हमारा चाइना के साथ और पाकिस्तान के साथ आ रहा है। अब नेपाल के साथ भी थोड़ा शुरू हुआ है ट्रीटी ऑफ सगौली के बाद, जो काला पानी एरिया में है, काला पानी, लिपुलेख, लिम्पियाधुरा, तो वहां पे भी हमारा डिस्प्यूट शुरू हुआ था, बट फिलहाल के लिए चलो अभी उसके ऊपर ज्वाइंट कमीशन भी बिठाने की कोशिश की जा रही है, उसमें कोशिश की जा रही है कि उनको चीजों को सुलझाया जाए। तो फिलहाल के लिए यहाँ पर जो ये डिस्प्यूट्स हैं वो इस तरीके से चल रही हैं इनके साथ।
तो सजेशंस यही हैं कि सारे डिस्प्यूट्स को सॉल्व करने के लिए अब एक लाइन यहाँ पर नए रूप से रिवाइज करके लाइन बना देनी चाहिए और ये डिसाइड करना चाहिए कि ये एक फाइनल लाइन है। पर अभी तक भी इसके ऊपर कोई भी ऐसा किया नहीं गया। कोशिशें ऐसी होनी चाहिए, पर अभी तक भी ऐसा किया नहीं गया है कि इसके ऊपर कुछ सवाल किए जाएं या रोका जाए इसको। ठीक है भाई, तो ये है हमारे इनके साथ डिस्प्यूट जो आज के समय में चल रहे हैं। चलिए हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन है यहाँ पर पहला जीएसटी काउंसिल के बारे में, जो कि 101 अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू 2017 में इंप्लीमेंट किया गया था। एक्ट 2016 में आया था, लेकिन इंप्लीमेंट 1 जुलाई 2017 से हुआ था, जो कि सेंटर और स्टेट के बीच में एक ज्वाइंट फोरम है, बिल्कुल सही बात है, जिसके हेड यहाँ पर यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं। हमारे आर्टिकल नंबर 279 ए क्लॉज 1 में लिखा गया है जीएसटी काउंसिल, जिसकी जिम्मेदारी है जीएसटी से जुड़े हुए सारे स्लैब, जीएसटी से जुड़ी हुई सारी बातें, सब कुछ यहाँ पर एक ही रूप में अपनाई जाए। जीएसटी से जुड़ी हुई सारी की सारी चीजें इसके अंदर लिखी हुई हैं। जीएसटी का एक एक चीज जो है वो यही डिसाइड करती है, मतलब सारे डिसीजन जो लेने की पावर होती है जीएसटी काउंसिल से जुड़ी हुई, वो यही लेती है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये आप पढ़ सकते हो, मैंने यहाँ पर जोड़ा भी है सारी चीजें, ठीक है, ये ही पूरा जीएसटी का काम है यहाँ पर। Then India water impact summit, एक समिट हुआ है यहाँ पर जिसकी थीम है restoration and conservation of small rivers in a large basin. छोटे छोटे रिवर्स को यहाँ पर रिवाइव करना। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताऊं, एनजीटी ने बोला है कि सुकापेका रिवर को रिवाइव करो। सुकापेका नदी जो कि किसकी ट्रिब्यूटरी है, महानदी की, कहां पर, उड़ीसा में, उसको रिवाइव करो। तो यही यहाँ पर हुआ है इंडिया का वाटर इम्पैक्ट समिट, जो कि वाटर से जुड़ा हुआ है। तो ये कहता है कि हमें जितनी भी छोटी छोटी हमारी नदियां हैं उनको हमें यहाँ पर बचाना है। ये समिट जो है वो 18 दिसंबर को हुआ था और जिसके अंदर जो है एक रिवर्स को तैयार किया गया था नमामि गंगे के प्रोग्राम के तहत कि भाई जितनी भी हमारी छोटी छोटी नदियां हैं उनको भी हमें यहाँ पर प्रोटेक्ट प्रिजर्व करने की यहाँ पर जरूरत है। इसमें उन्होंने बोला था कि भाई 5 पी पे ध्यान देंगे। क्या है ये 5 पी, लिखते जाइए, people, policy, plan, programme, project. इन 5 पी पे ध्यान देते हुए अगर हम आगे बढ़ेंगे तो हमारी जितनी भी इस तरीके की चीजें हैं उनको हम यहाँ पर सुलझा सकते हैं। ये किसके अंडर आता है, ये पूरा जो वाटर इम्पैक्ट समिट है ये कौन सी मिनिस्ट्री का पार्ट है, ये है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, जल शक्ति मंत्रालय। ये यहाँ पर इसको हेड कौन कर रहे हैं, गजेंद्र सिंह शेखावत।
ठीक है, इन्होंने यहाँ पर ये समिट ऑर्गेनाइज करा। क्लियर हो गया यहाँ तक, जिसकी थीम आपको मैंने बता दी, जिसका पांच पी का बता दिया, तीन दिन लंबा चला था ये, थ्री डेज लॉन्ग समिट चला था, जिसमें सारे इनिशिएटिव्स को जोड़ करके ये तैयार किया गया कि भाई हम लोगों को यहाँ पर क्या करना है, हमें जो गंगा है या और जितनी भी चीजें हैं सारी, उन सबको बढ़ाना है आगे, हमें इन सबको जो छोटी छोटी नदियां हैं उनको कैसे हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि वो उनकी जो उनकी जो होता है ना एक, उनमें जान वापस से कैसे फूकी जाए, मतलब मैं समझाने का मतलब आपको समझा रही हूँ कि किस तरीके से उनको और रिवाइव किया जा सके, उसके लिए ये चीज की गई है। क्लियर हुआ? ये पूरा आपका आज का यहाँ पर आर्टिकल है। ज्यादातर जो आपके आर्टिकल्स हैं वो आपके प्रीलिम्स बेस्ड हैं, और जो इंडिया चाइना वाला है जो मैंने बॉर्डर समझाए बस, हाँ वो आपका एक मेंस के रिस्पेक्ट में बन सकता है, बाकी सारे ज्यादातर आपके प्रीलिम्स के बेस पर हैं। मैंने पूरा आपको एक्सप्लेन किया है। गवर्नेंस वाला आर्टिकल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में मेंस के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपसे पूछा जा सकता है कि जो गवर्नेंस इंडेक्स होता है वो गवर्नेंस इंडेक्स का क्या रोल है। गवर्नेंस इंडेक्स पे आपसे कोई ना कोई तरीके का सवाल बन सकता है। क्लियर हुआ सबको यहाँ तक? तो ये है आपका पूरा आर्टिकल आज जुड़ा हुआ। आज यहाँ तक सुनने के लिए सबका धन्यवाद। मिलेंगे आप लोगों से अगले लेक्चर में। अ, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।